दो तरह के आयंस होते हैं, एक होते हैं कैटाइंस एंड एक होते हैं एनाइंस, एंड हम इनके बीच में हमेशा कंफ्यूज्ड ही रहते हैं। तो अगले कुछ सेकंड्स के अंदर ये कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। तो Cation का नाम सुनते ही हमारे दिमाग में एक कैट आनी चाहिए। कैट के हाथ को हम कहते हैं पॉ, एंड इस पॉ के आगे अगर हम पॉजिटिव लगा दें तो ये बन जाएगा पॉजिटिव। तो कैटाइंस पॉजिटिवली चार्ज स्पीसीज होती हैं एंड नेगेटिवली चार्ज स्पीसीज को हम एनाइंस कहते हैं।